हेलो फ्रेंट्स वेलकम हैं आप सबको मेरी इस यूट्यूब चानल पर शालूस टिप्स और रिव्यूज पर तो आज मैं एक अन्बॉक्सिंग की वीडियो लेकर आई हूँ तो बेने रहेगा आगे तक तो फ्रेंट्स ये जो स्टव है एक ओटो इगनिशन ग्यास स्टव को जो लाइटर को उभ्योग करना या माचिस की तीलियों की जलाने के लिए मैन्वेल प्रयास की अवश्यक्ता नहीं होती है जिससे काना पकाने की सबी प्रक्रियां बहुत तेज और आसान हो जाती है ओटो इगनिशन ग्यास टव आम तोर पर तीन से चार बर्नर से लेस होते हैं और बेड़े परिवार के लिए एक बेड़िया विकलप है ओटो इगनिशन ग्यास टॉव आपके जीवन को सरल बनाता है तो मैंने करीदा है चार बर्नर की इस जो ओर्टो इगनिशन्स की ग्यास्टाव तो इसके साथ इस तरह सा जो वैरंडी कार्ड बगर आया है और हमें एक सेल मिलते हैं इसके साथ तो चलिए ओपन करते हैं जो इसे बाहर रेकर हम पूरी तरह से इसका जो ब्यूटी है वो देखते हैं और इसे किस तरह यूज किया जाते हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ तो फ्रेंड्स एक ग्यास्टव रेसोई का दिल है और निश्चित रूप से सावधानिक पूरवक विचार करने के बाद इसे करीदना जाना चाहिए है ना हम सब लेडिस को किचन बहुती ब्यूटीफुल दिखना है तो साती साथ इस तरह का ग्यास्टव भी आजाए तो बेडिया और किस बात की है ना दिखने में बहुत ब्यूटिफुल स्टाव हो तो हमारे किचन भी दिखेंगे ब्यूटिफुल और कुकिंग करने में बहुत ही शौक हो जाएंगे हमें हैना फ्रेंज तो यह जो मैंने करीदा है मेरी जो फेवरिट जो आई बल की जो यह जो स्टाव है बहुत ही शांदार है दिखने में बहुत ही अच्छा है और इसे clean करने में easy है easy to clean है तो इसके चारो set आप देखिए कितना बेड़िया लग रहा है कितना smooth और दिखने में attractive है glazing है अच्छे से और मैं बताती हूँ आपको बाकी जो चीज़ें इसे किस तरह use किया जाते है और हाँ friends यह जो stow है ना Amazon में offer आया था तो मुझे यह 12,000 में पढ़ा है यह 20,000 का था लेकिन 12,000 में मैंने इसे करीदा है और इस stow का जो sell हमें मिला था ना उस sell को हमें इस तरह का जो stow को मैंने उल्टा किया है और इसकी अंदर इस तरह से हमें इस sell को रेखना है और इस तरह सा इसको हमने बेंद कर लिया है तो इसकी नीची के side इस तरह दिखता है एक दमच्चे से pack किया हुआ है और उपर से देखिए यह जो burner है इस तरह सा हमें अलग कर सकते हैं एक बड़िया सा एक look दे रहा है इसे और इस तरह का round shape मुझे इसका जो look है बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा burner है और इसे भी हम निकाल सकते हैं देखिए इस तरह से और पूरा packing किया हुआ है पूरा cover किया हुआ है चारो side से थाकि हम जो गरम करेंगे दूद वगेरा उबालेंगे नीचे गीरा तो भी ओ स्टाव की नीचे से नहीं आएंगे उपर उपर रहेंगे और इसे easy to clean है इसे clean करने बहुती आसान है तो इस तरह से हमें इसे पुरी तरह से दिखिए इसका जो दिखने का जो look है इस तरह से है और यह जो stand है इसे हमें रखते हैं तो कुछ भी ऐसा hole वागेरा नहीं है एकदम steady अच्छे से यह रहते हैं और जो knob है यहां पर इस तरह उपर से दिया गया है और जो eyeball की जो इसका जो weight है 14.6 kg का है तो काफी एक अच्छा stove मुझे लगा और यह 5 year की जो warranty में दिया गया है अभी हम इस stove को on करेंगे तो इस तरह सा इस knob को press करना है और left side में आपको गुमाना है तो हमारा stove on हो जाते हैं अगर bend करना है तो आप इसे right side पर इसे turn करना है तो bend हो जाएंगे तो है ना बहुत ही आसान और हाँ friends इसे use करना बहुत ही आसान है इसका जो flame को किस तरह सा आपको medium to low रखना है हाई रखना है उसका सारे picture जो है इस knob की side में दिया हुआ है उसी तरह से आप इसे use कीजिएगा इस BC schedule में तो job करते हुए ladies को जो कोई भी हो आपको फटाफट से काम कर सकते हैं ना कुछ lighter डूणने की जरूँते हैं ना माचिस डूणने की जरूँते हैं फटाफट से आईए kitchen में और इस knob को turn कीजिए चालू हो गया stove तो breakfast ready कीजिए, lunch ready कीजिए कितना आसान हो गया ना हमारा kitchen जो kitchen की cooking आसान हो जाते हैं तो इस चोटे से kitchen में भी जो आपना counter top दिखने में बहुती कुपसूरत लगेंगे ये जो eyeball की stove आप जाकर रेक देंगे तो तो दिखने में बहुती beautiful reference तो उमीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा ये stove क अन्बोक्सिंग वीडियो अच्छा लगा होगा तो जरूर कमन करके बताना तो और भी मैं नए नए जो वीडियोस लेकर आऊंगी अन्बोक्सिंग की तो फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाई थैंक यू